चलिए, तो हम लोग बात कर रहे थे NCERT कक्षा 7वीं की हमारा पर्यावरण। इसमें एक चैप्टर आपका खत्म हो चुका है। पहला चैप्टर था पर्यावरण। इसमें बात करेंगे हम लोग हमारी पृथ्वी के अंदर। क्या है शीर्षक चैप्टर का? हमारी पृथ्वी के अंदर। हमारी पृथ्वी एक गतिशील ग्रह है। इसके अंदर एवं बाहर निरंतर परिवर्तन होता रहता है। क्या आपने कभी सोचा है कि पृथ्वी के आंतरिक भाग में क्या है? पृथ्वी किन किन पदार्थों से बनी हुई है? पृथ्वी का आंतरिक भाग, ये आपकी पर्पटी है, फिर आपकी स्थलमंडल हो गया, ये आंतरिक कोण हो गया, ये बाह्य कोण, सीमा, कोण, मेंटल, ये पृथ्वी का आंतरिक भाग, ये आपका भारत का दिख रहा है। जिसका सबसे गहरी खान दक्षिण अफ्रीका में स्थित है तथा इसकी गहराई लगभग 4 किलोमीटर है। तेल की खोज में 6 किलोमीटर गहराई तक खोज चुके हैं इसे। पृथ्वी के केंद्र तक पहुंचने के लिए आपको समुद्र की सतह पर 6000 किलोमीटर गहराई तक खोदना होगा। पृथ्वी का आंतरिक भाग एक प्याज की तरह पृथ्वी भी एक के ऊपर एक साकेंद्रीय परतों से बना हुआ है आपका। जिस तरह से आपका प्याज होता है उस पर देखते हैं आप लोग, परत एक परत हटा देते हैं दूसरी आ जाती है, इसी तरह आपकी पृथ्वी भी है। पृथ्वी की तरह की सबसे ऊपरी पृथ्वी की सतह है जो, उसकी सबसे ऊपरी परत को पर्पटी कहते हैं। यह सबसे पतली परत होती है। यह महाद्वीपीय सतही में 35 किलोमीटर और समुद्री सतह में केवल 5 किलोमीटर तक है। जहां आपके महाद्वीप हैं वहां ये 35 किलोमीटर तक है और समुद्र सतह में 5 किलोमीटर तक। महाद्वीपीय संहति मुख्य रूप से सिलिका एवं एलुमिना, मीना जैसे खनिजों से बनी हुई है, इसलिए इसे Cl silica और L alumina कहा जाता है। महासागरों की पर्पटी मुख्यतः सिलिका एवं मैग्नीशियम की बनी है, इसलिए इसे सेमे सिलिका मैग्नीशियम कहा जाता है। ये आपका महाद्वीपीय पर्पटी हो गया, ये आपके महाद्वीप हो गए, ये आपके महासागर हैं, ये महासागरीय पर्पटी है। ठीक है। पर्पटी के ठीक नीचे मेंटल होता है जो 2900 किलोमीटर की गहराई तक फैला होता है। इसकी सबसे आंतरिक परत कोर है जिसकी त्रिज्या लगभग 3500 किलोमीटर है। यह मुख्यतः निकल एवं लोहे की बनी होती है। इसे नीफे, निकिल और फेरस कहते हैं। केंद्रीय कोर का तापमान एवं दाब काफी उच्च होता है।
पृथ्वी के आयतन का केवल 1% हिस्सा ही पर्पटी है, 84% मेंटल और आपका 15% हिस्सा क्रोड है। पृथ्वी की त्रिज्या 6371 किलोमीटर है। ये कुछ आपके पॉइंट हैं, इन्हें याद रखना है आपको, छोटे छोटे, ठीक है। सेल एवं खनिज। पृथ्वी की पर्पटी अनेक प्रकार के सेलों से बनी है। पृथ्वी की पर्पटी बनाने वाले खनिज पदार्थों के किसी भी प्राकृतिक पिंड को सेल कहते हैं। सेल विभिन्न रंग, आकार, गठन की ही हो सकती है। मुख्य रूप से सेल तीन प्रकार की होती है। आग्नेय सेल, इसे इग्नियस कहते हैं, सेल भी कहते हैं। अवसादी सेडिमेंट्री सेल भी कहते हैं। कायांतरित मेटामॉर्फिक सेल भी इसे कहते हैं। द्रवित मैग्मा ठंडा होकर ठोस हो जाता है। इस प्रकार बने सेल को आग्नेय सेल कहते हैं। इन्हें हम लोग प्राथमिक सेल भी कहते हैं। आग्नेय सेल दो प्रकार की होती है, अंतर्भेदी सेल और बाहरी भेदी सेल। इग्नियस कुछ आपके शब्द दिए गए। इग्नियस शब्द लेटिन शब्द है, इग्नियस, जिसका अर्थ होता है अग्नि। सेडिमेंटी लेटिन शब्द है सेडिमेंटम, जिसका अर्थ होता है स्थिर। मेटामॉर्फिक ग्रीक शब्द है मेटामॉर्फोस, जिसका अर्थ होता है रूप परिवर्तन। क्या आप ज्वालामुखी से निकलने वाले लावा की कल्पना कर सकते हैं? वास्तव में आग की तरह लाल द्रवित मैग्मा ही लावा है, जो पृथ्वी की आंतरिक भाग से निकलकर सतह पर आ जाता है। जब द्रवित लावा पृथ्वी की सतह पर आता है, यह तेजी से ठंडा होकर ठोस बन जाता है। पर्पटी इस प्रकार से बने सेल को बाहरी भेदी आग्नेय सेल कहते हैं। इनकी संरचना बहुत महीन दानों वाली होती है। उदाहरण के लिए बेसाल्ट। दक्कन पठार बेसाल्ट सेलों से ही बना हुआ है आपका, जो आपका दक्कन पठार है ये आपका बेसाल्ट सेलों से ही बना हुआ है। फिर है आपका द्रवित मैग्मा। कभी कभी भूपर्पटी के अंदर गहराई में ही ठंडा हो जाता है। इस प्रकार बने ठोस सेलों को अंतर्भेदी आग्नेय सेल कहते हैं। धीरे धीरे ठंडा होने के कारण ये बड़े दानों के रूप में ले लेते हैं, का रूप ले लेते हैं। ग्रेनाइट ऐसे ही सेल का एक उदाहरण है। लेई, मसालों तथा दानों का चूर्ण बनाने के लिए जिन अपघर्षण पत्थरों का उपयोग होता है वे हमारे ग्रेनाइट बने होते हैं, ग्रेनाइट के बने होते हैं। जीवाश्म सेलों की परतों में दबे मृत पौधे और जंतुओं के अवशेषों को हम लोग जीवाश्म कहते हैं, ठीक है।
सेल लुढ़क कर, चटक कर, एक दूसरे से टकरा कर छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाती है। इन छोटे कणों को हम लोग अवसाद कहते हैं। ए अवसाद हवा, जल आदि के द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान पहुंचकर जमा कर दिए जाते हैं। ये आदृढ़ अवसाद दबकर एवं कठोर होकर सेल की परत बनाते हैं। इस प्रकार की सेलों को हम लोग अवसादी सेल कहते हैं। उदाहरण के लिए बलुआ पत्थर रेत के दानों से बनता है। इन सेलों में पौधों, जानवरों एवं अन्य सूक्ष्म जीवाणुओं जो कभी इन सेलों पर रहे हैं, वे हम लोग जीवाश्म भी कह सकते हैं। क्या हो सकते हैं? जीवाश्म भी। अग्नेय एवं अवसादी सेल उच्च ताप एवं उच्च दाब के कारण कायांतरित सेलों में परिवर्तित हो सकती है। उदाहरण के लिए चिकनी मिट्टी स्लेट में एक चूना पत्थर संगमरमर में परिवर्तित हो जाता है, इस तरह। ठीक है, सेल हमारे लिए बहुत उपयोगी है। कठोर सेल का उपयोग सड़क, घर, इमारत बनाने के लिए किया जाता है। आप पत्थरों का उपयोग कई खेलों में करते हैं। उदाहरण के लिए सात पत्थर, पिट्ठू, चिवड्डी, स्टापू या किटकिट, पांच पत्थर, गिट्टी आदि। ये आपके खेल हैं। आप अपने दादा दादी, माता पिता, पड़ोसियों आदि से पूछकर कुछ अन्य खेलों की जानकारी भी प्राप्त कर सकते हैं। अनेक स्मारकों के चित्र एकत्रित कीजिए, पता कीजिए कि वे किन शैलों से बने हैं। दो चित्र नीचे दिए गए हैं। लाल किला लाल बलुआ पत्थर से बना हुआ है आपका लाल किला। ताजमहल आपका सफेद संगमरमर से बना हुआ है। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि किन्हीं निश्चित दशाओं में एक प्रकार की सेल चक्रीय तरीके से एक दूसरे में परिवर्तित हो जाते हैं। एक सेल से दूसरे सेल में परिवर्तन होने की इस प्रक्रिया को सेल चक्र कहते हैं। आप जानते हैं कि द्रवित मैग्मा ठंडा होकर ठोस आग्नेय सेल बन जाता है। ये आग्नेय सेल छोटे छोटे टुकड़ों में टूटकर एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित होकर अवसादी सेल का निर्माण करते हैं। ताप एवं दाब के कारण ये आग्नेय एवं अवसादी सेल कायांतरित सेल में बदल जाते हैं। अत्यधिक ताप एवं दाब के कारण कायांतरित सेल पुनः पिघलकर द्रवित मैग्मा बन जाते हैं। यह द्रवित मैग्मा पुनः ठंडा होकर ठोस आग्नेय सेल में परिवर्तित हो जाता है। यह आपका कायांतरित सेल हो गया, अवसादी सेल, मैग्मा, आग्नेय सेल और अवसाद तल।
शैलचक्र। शैल विभिन्न खनिजों से बनी होती है। खनिज प्राकृतिक रूप में पाए जाने वाले पदार्थ हैं जिनका निश्चित भौतिक गुणधर्म एवं निश्चित रासायनिक मिश्रण होता है। खनिज मानव जाति के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। कुछ का उपयोग ईंधन की तरह होता है, जैसे कोयला, प्राकृतिक गैस, पेट्रोलियम। इनका उपयोग उद्योग, औषधि एवं उर्वरक में भी होता है, जैसे लोहा, एल्यूमिनियम, सोना, यूरेनियम आदि। तो ये था आपका दूसरा चैप्टर, हमारी पृथ्वी के अंदर क्या क्या पाया जाता है। ठीक है, हमारी पृथ्वी किन किन तत्वों से मिलकर बनी हुई है। ये आपके कुछ क्वेश्चंस दिए हैं अभ्यास के लिए, लगा लेना। ठीक है, याद रखिए इतने कठिन शब्द कोई भी इसमें नहीं है जो आपको समझ में ना आए। अगर आप लोग एक दो बार पढ़ते हैं तो आराम से समझ में आ जाता है। ठीक है, तो इसलिए टेंशन मत लीजिए ज़्यादा और अच्छे से पढ़िए, एक दो बार अच्छे से सुनिए, आराम से समझ में आ जाएगा। अब बात करेंगे तीसरे चैप्टर में हम लोग देखेंगे हमारी बदलती पृथ्वी के बारे में। ठीक है।